Poco F5 के लिए रिसेंटली यहाँ पे एंड्रॉयड 15 का फर्स्ट अपडेट आया है, जो कि हमारा 2.0.2 और इसका आज हम यहाँ पे करने वाले हैं full review. Long time usage के बाद मैं आपको बताने वाला हूँ कि रोम कैसा परफॉर्म करता है, आपको अपडेट करना चाहिए नहीं, बैटरी कैसा है, Performance कैसा है, लॉन्ग यूजेज के बाद डेली का स्टैंड बाई ड्रेन क्या कुछ रहता है और Features वगैरह तो मैंने पहले वाले वीडियो में ही बता दिया था। और इस वीडियो के बाद आप इजीली डिसाइड कर पाओगे कि ये जो नया अपडेट आया है ना आपके लिए यूजफुल होने वाला है या फिर जस्ट आपके फ़ोन के Features और Performance को डाउनग्रेड करने वाला है। इसलिए लास्ट तक कंप्लीट वॉच करना ताकि आपको सारी चीज़ें पता चले, वो भी डिटेल में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और अच्छा लगता है तो लाइक कर देना और चैनल पर नहीं तो प्लीज़ Subscribe और शेयर ताकि ऐसे रेगुलर वीडियो आपको मिलते रहे। सबसे पहले देखो है कि ये जो अपडेट है वो है 2.0.2 का, जो कि इंडियन वर्जन है, क्योंकि यहाँ पे कोड में आपको IN दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पे डिटेल एंड इन्फो में आते हैं तो यहाँ पे फर्स्ट एंड्रॉयड 15 अपडेट है, जिसके पहले एक और अपडेट रोल आउट किया गया था 2.0.1 का, जिसे सस्पेंड कर दिया गया। उसी को दोबारा जो रीनेम करके जो छोटे मोटे इशूज आए थे लोगों का उसे फिक्स करके ये 2.0.2 के नाम से पब्लिश किया गया है। मे बी अभी तक कुछ यूजर्स को ये अपडेट मिल गया होगा और मे बी कुछ लोगों को नहीं मिला होगा। नहीं मिला तो don't worry, जल्द ही मिल जाएगा। लेकिन उससे पहले ये वीडियो वॉच कर लो ताकि आपको आइडिया लगे कि जब आप अपडेट करोगे तो आपको क्या कुछ देखने को मिलेगा आपके फ़ोन के अंदर। तो यहाँ पे एंड्रॉयड 15 आ चुका है, वर्जन आपका चेंज हो चुका है और एंड्रॉयड के साथ सिक्योरिटी पैच आपको थ्री मंथ का देखने को मिलता है, जो कि 2025 3 1 का है। बाकी यहाँ पे आप देखो है कि ये जो गूगल का सिक्योरिटी ऐप मिलना भूल गया था, गूगल भाई दिमाग से निकल जाता है गूगल के, लेकिन ये देना चालू कर दिया है तो इसे आप अपडेट कर लेना, जो कि आपका वन मार्च पे स्विच कर जाएगा। इसके बाद कोई नया आता है तो ये कई बार ऑटो अपडेट हो जाता है, कई बार हमें मैनुअल करना पड़ता है, तो इसे भी एक बार इस तरीके से चेक करके अपडेट कर लेना अपने फ़ोन के अंदर, बेटर रहेगा। उसके बाद चेंजलॉग में तो बहुत सारी चीज़ें भर भर के लिखी गई है, लेकिन मोटे मोटे क्या चेंज है वो मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा और बाकी Performance वगैरह क्या निकल के आता है। तो यहाँ पे आपको कैलेंडर के अंदर नया चेंज देखने को मिल जाता है, जो कि कैलेंडर का कार्ड व्यू है, जो कि यहाँ पे आपका जो नेट ऑन रहेगा तभी ये लोड होगा। तो फिलहाल मैं नेट कनेक्ट करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि लोड हो गया और यहाँ पे इमेज जो एवरी डे चेंज होते रहता है। तो ये एक नया कार्ड व्यू आपको देखने को मिलता है कैलेंडर के अंदर, जो कि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे अच्छा है। वहीं पे जो आपका रिकॉर्डर है इसका जो ई है हल्का सा चेंज हुआ है। बाकी ये सारे अपडेट हो चुके हैं ऐप, लेकिन ज़्यादा कुछ आपको इन ऐप में चेंज नज़र नहीं आता, तो बाकी को इग्नोर कर सकते हो। यहाँ पे आपको नए ऑप्शन देखने को मिलते हैं एक इफेक्ट का, जिससे आप अपने Wallpaper के ऊपर ब्लर वाला इफेक्ट डाल सकते हो और आपका Wallpaper फुल्ली ब्लर हो जाएगा, जैसे कि आप ये देख पा रहे हो। और ये सेम चीज़ आप अपने लॉक स्क्रीन पर भी कर पाओगे, या फिर आप चाहो तो इसे नॉर्मल जैसा कि आप रखते हो वैसा आप यहाँ पे कर सकते हो। तो ये नया Features आ चुका है। साथ साथ विजेट्स के अंदर आपको ज़्यादा कुछ नया नहीं मिलता, लेकिन कुछ दिन पहले मैंने आपको विजेट्स का एक वीडियो दिया था जिसमें मैंने कई सारे नए विजेट्स ऐड करके आपको प्रोवाइड किए थे। आपने नहीं देखा है तो चेक कर लेना, इसकी हेल्प से आप नए विजेट्स अप्लाई कर पाओगे। बहुत सारे लोग poco के हिस्ट्री को देख के डरते रहते हैं अपडेट करने के बाद कि कहीं डेड ना हो जाए। तो यहाँ पे कैमरा वगैरह आपका फुल्ली वर्किंग रहता है, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आती, तो आपको इससे रिलेटेड कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। वहीं पे क्वेश्चन बहुत सारे लोग करने वाले हैं कि भाई हमारा जो पर्सनलाइज के अंदर जो एओडी मिलता है इसका टाइमिंग टेन सेकंड से हटा या नहीं। तो जी नहीं, ये हटने वाला नहीं है, ये जैसा है वैसा ही रहेगा।
तो इसमें आप सोच रहे हो, उम्मीद लगा के बैठे हो तो भूल जाओ कि ये कभी चेंज होगा। इसके साथ ही साथ यहाँ पे ब्लर का Features आपको देखने को मिल जाता है, जो कि Wallpaper इफेक्ट के अंदर है, और ये आपको जो लेंस के साथ एक नया अपडेटेड वर्जन भी देखने को मिलता है। तो ये चीज़ नई ऐड हुई है एंड्रॉयड 15 में, जो कि पहले नहीं था। और ये सेम Features मैंने 2.0.1 में भी दिखाया था, लेकिन वो सस्पेंड हो गया था और इसे 2.0.2 के नाम से लाया गया है। बाकी यहाँ पे आपको जो Wallpaper के अलावा थीम के अंदर हम इन करते हैं तो कोई भी नया सुपर लाइव Wallpaper देखने को नहीं मिलता है, ना ही डायनामिक Features वगैरह ऐड किए गए और ना ही कोई एआई के Features आपको देखने को मिलते हैं, जैसे कि सर्कल टू सर्च और बाकी ईटीसी कुछ भी नया नहीं है। वहीं पे एडिशनल के अंदर आपको देखने को मिल जाता है फ्लोटिंग विंडो के अंदर, साइड बार के अंदर आपको एक यहाँ पे मैनेज ब्यूटीफाई और यहाँ पे कॉल टूल बॉक्स। तो ये कॉल टूल बॉक्स आपके वीडियो कॉल के टाइम काम करता है, चाहे आप व्हाट्सएप से वीडियो कॉल करो या कहीं और से, तब जाके कुछ इस तरीके से आपका जो चारों साइड एक फ्लैश लाइट का एक नया ऑप्शन मिलता है। अगर आप नाइट में वीडियो कॉल करते हो तो डार्क एरिया में जो थोड़ा दिक्कत होती है, फेस नजर नहीं आता, इसलिए ये फ्लैश लाइट का एक नया ऑप्शन दिया गया है टूल बॉक्स में, जिसे ऑन करके आप अपने ब्राइटनेस को साइड में बढ़ा सकते हो, जिससे आपका फेस पूरा विजुअल रहेगा और सामने वाले को नाइट में विदाउट किसी लाइट के हुए भी आपको जो चेहरा दिखाई देगा। तो ये चीज़ काफ़ी अच्छा ऑप्शन यहाँ पे ऐड हुआ है। इसके अलावा ज़्यादा कुछ यहाँ पे ऐड नहीं करा गया है टूल बॉक्स के अंदर। बैटरी के अंदर अभी तक कोई भी स्क्रीन ऑन टाइमिंग का Features देखने को आपको नहीं मिलता, लेकिन बैटरी प्रोटेक्शन में आपको फुल चार्ज का नया ऑप्शन देखने को मिलेगा और एक स्मार्ट Charging का, जो कि ये चीज़ पहले से मिसिंग था। और इसे कैसे इनेबल करना है इससे रिलेटेड मैंने काफ़ी टाइम पहले ही वीडियो दिया था, इसलिए जब भी सिस्टम ऐप अपडेट का वीडियो दूँ आप एक बार चेक कर लेना, यूज कर लेना, क्योंकि आने वाले टाइम में वो आपको ऑफिशियली मिलता है, जैसा कि ये वाला Features. उसके बाद फेस अनलॉक वगैरह आपके सारे काम करते हैं, डिस्प्ले के अंदर आपको कोई दिक्कत नहीं आती, यहाँ पे कोई चीज़ ऐड नहीं करेगी नया, सब कुछ सिमिलर ही है। लॉन्चर यहाँ पे सेम दिखाई देता है, लेकिन हाँ इसकी स्मूथनेस पहले से इंक्रीज हुई है, तो आपको लॉन्चर अप टू डेट मिल जाता है, जिसकी वजह से आपको कोई भी लैग फील नहीं होगा। ये चीज़ मैं कहूँगा एक प्लस पॉइंट आपको दिखाई देगा। साथ साथ इस अपडेट के बाद आपका फ़ोन काफ़ी ज़्यादा सुपर डुपर स्मूथ हो जाता है और आपको यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं आती, तो इसमें आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो स्मूथनेस इंक्रीज होता है। लेकिन कुछ लोग कंप्लेन कर रहे थे कि भाई हमने अपडेट किया लेकिन हमारा फ़ोन स्लो है, स्टटर कर रहा है, लैग आ रहा है और बैटरी ड्रॉप कर रहा है। तो मैं उनसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अपने फ़ोन का डेटा का बैकअप कर लो एंड्रॉइड 15 अपडेट आने के बाद, अगर आपको इशू आता है तो, और सिंपल आप अपने फ़ोन को यहाँ से फैक्ट्री रीसेट कर लो, एक बार हार्ड रीसेट कर लो, जैसे भी चाहो एक बार रीसेट करो। उसके बाद आपको आपके बैटरी में इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा, आपके फ़ोन का जो Performance है वो भी इंप्रूव होगा और Performance के अलावा जो स्टटर लैग आ रहा था वो भी आपका यहाँ पे फिक्स हो जाएगा, क्योंकि ये कई सारी चीज़ें हैं जो आपके रीसेट के बाद फिक्स हो जाती है अगर आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो। क्योंकि ये जो अपडेट है ना रियली में काफ़ी कूल है, भले ही ज़्यादा एक्स्ट्रा Features यहाँ पे नहीं दिए गए, लेकिन जो कुछ भी है ना वो काफ़ी सही तरीके से काम कर रहा है। इसके बाद आती है हमारे रिजल्ट, वो है हमारे Performance वगैरह का क्या कुछ कैसे निकल के आता है और बैटरी का, तो उसके ऊपर भी हम एक नज़र यहाँ पे जरूर डाल लेंगे। बाकी एडिटिंग के अंदर ज़्यादा कुछ ऐड नहीं हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सिस्टम डिफॉल्ट ऑन होते ही ऐड देखने को मिला था, जो कि मैंने फर्स्ट टाइम भी बताया था, और यहाँ पे कोई भी एक्स्ट्रा ब्लॉटवेयर मुझे देखने को नहीं मिला, लेकिन मे बी आपको जैसे आप अपडेट करोगे कुछ एक्स्ट्रा ब्लॉटवेयर डाउनलोड होते हुए नजर आएंगे तो आप अनइंस्टॉल कर लेना। ये है काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे अनटूटू स्कोर जो कि काफ़ी बेहतरीन है। उसके बाद यहाँ पे गीकबेंच काफ़ी अच्छा रहता है, बट ये थोड़ा सा और इंप्रूव होगा लॉन्ग यूजेज के बाद, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है।
साथ साथ यहाँ पे सीपीयू थ्रोटल काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन आया है, जो कि इस फोन में मैक्सिमम टाइम थ्रोटल होता है, लेकिन यहाँ पे ये चीज़ मैं कहूँगा कि अच्छा खासा हमें देखने को मिल जाता है। अनदर यहाँ पे भाई आपको बाकी बेसिक चीज़ें नज़र आती ही आती है। स्टैंड बाई की बात करें तो देख सकते हो सेवेंटी के बाद मॉर्निंग में आता है सिक्सटी सेवन और फुल नाइट में टू परसेंट का बैटरी ड्रॉप है, जहाँ पे नाइन आवर्स का स्टैंड बाई टाइमिंग हमें देखने को मिल जाता है। वहीं पे अनदर बैटरी ड्रॉप की बात करते हैं तो वो आपको यहाँ पे देखो 99 के बाद मॉर्निंग में आता है 96, यानी फुल नाइट में यहाँ पे पहले वाला हमारा था फोर परसेंट, यहाँ पे आ चुका है सेवन परसेंट। तो यहाँ पे आप देखो यहीं से चेक कर सकते हो थ्री परसेंट का फिर से बैटरी ड्रॉप हमें देखने को मिल जाता है, जो कि फुल नाइट में 99 से 96 आता है। अनदर डे की हम बैटरी ड्रॉप की फिर से बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो 90 के बाद ये मॉर्निंग में आता है 87, तो यहाँ पे भी थ्री परसेंट का है, यानी दो तीन दिन का मैंने आपको ड्रॉप दिखाया और तीनों दिन है जो थ्री परसेंट है, जो कि कांस्टेंट रहता है। तो ये चीज़ मैं कहूँ कि अच्छा है, ऐसा नहीं कि लॉन्ग यूजेज के बाद बैटरी ड्रॉप ज़्यादा हो रहा है, तो ये चीज़ यहाँ पे अच्छी प्लस पॉइंट हमें नजर आती है। वहीं पे बात करें हम अपने बैटरी बैकअप की कि फुल बैकअप हमें कितना मिलता है हंड्रेड परसेंट से जीरो परसेंट तक यूज करने पे, तो वो आप यहाँ पे देख पाए कि फोर आवर्स ट्वेंटी थ्री मिनट के यहाँ पे स्क्रीन ऑन, तो यहाँ पे आप देख पाए कि फोर आवर्स ट्वेंटी मिनट का हमारा स्क्रीन ऑन टाइमिंग है, जो कि यहाँ पे टू परसेंट बैटरी आपको लेफ्ट दिखाई दे रहा होगा। मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे भाई हंड्रेड परसेंट चार्ज करने के बाद मैंने कंटिन्यू यूज चालू किया, जैसा कि हर बार टेस्टिंग करता हूँ जिससे आइडिया लगता है कि कैसा है हमारा बैकअप पहले वाले से और नए वाले के कंपेरिजन में। यहाँ पे तो मैं ये कहूँगा कि इस अपडेट के बाद आपके फ़ोन की बैटरी इंप्रूव होने वाली है, बेटर परफॉर्म करेगी, आपको आधा और एक घंटा एक्स्ट्रा मिलेगा जिस टाइप से आप यूज करते हो उसके हिसाब से। क्योंकि मुझे नॉर्मली जो अब टाइम है ना देखने को मिला है फोर आवर्स ट्वेंटी मिनट, ये करीब करीब थ्री आवर्स फिफ्टी मिनट या फोर आवर्स के आसपास देखने को मिलता था कभी कभी किसी किसी अपडेट में, लेकिन इसने भाई फोर आवर्स ट्वेंटी मिनट का स्क्रीन ऑन टाइमिंग दिया है, तो यहाँ पे आपको इंप्रूवमेंट नजर आने वाला है। आपको भाई ये तो बहुत कम है, तो भाई हर किसी का यूज अलग होता है, मैं सिमिलर यूज करता हूँ ताकि आइडिया लगे, तो उसके हिसाब से आपको बैकअप यहाँ पे जरूर काफ़ी अच्छा मिलेगा। टेंशन मत लेना, अगर आपको बैकअप डाउन मिल रहा है, Performance नहीं है, लैग आ रहा है, तो मैंने कहा कि एक बार रीसेट कर लेना, वो चीज़ एक बार जरूर करना। वहीं पे मैंने Charging भी चेक किया, जो कि टू परसेंट से मैंने हंड्रेड परसेंट चार्ज किया है, जहाँ पे आप देख सकते हो फिफ्टी वन मिनट में इसने कंप्लीट चार्ज किया है, जो कि यहाँ पे टू से हंड्रेड गया है। और इस बार मैंने स्क्रीन ऑन पे ही किया था, जैसे ही कुछ लोग कहते हैं। तो ये टाइमिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और इसका जो शेड्यूल है ना, ये जो Poco F सिक्स है ना, इससे मैच करता है। इसका नाइन्टी वाट है, इसका सिक्सटी सेवन है, फिर भी काफ़ी सिमिलर है, क्योंकि Poco F6 का बैटरी Charging टेस्ट में मैंने ये चीज़ दिखाई थी और दोनों का बिल्कुल एक्यूरेट आता है दो तीन मिनट के आगे पीछे। तो ये चीज़ भी सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है कि सिक्सटी सेवन और नाइन्टी काफ़ी हद तक मैच करता है। तो टोटल यही सारी चीज़ आपको इस फोन के साथ अपडेट के अंदर देखने को मिलता है। ऐसे और नए Features तो आज ज़्यादा ऐड हुए नहीं है। और एक यहाँ पे जेस्चर्स का जो ऑप्शन है ना, उसमें थोड़ा सा यूआई चेंज किया गया है, जो कि कोई बिग Features नहीं है, बट दिखा देता हूँ मैं आपको ताकि आप यहाँ पे देख पाओ। तो ये जो यूआई है ना, ये चेंज हो चुका है, जो कि पहले हमें नहीं देखने को मिलता था, थोड़ा डिफरेंट यूआई देखने को मिलता था। इसके अलावा और कुछ नहीं है। और हाँ, जेमिनाई अगर आप ऑन करते हो तो जेमिनाई का यहाँ पे लुक जो है वो भी चेंज हुआ है, जो कि ये यूआई का चेंज है, तो जिसको अपडेट नहीं मिला ना उनके अंदर भी ये यूआई देखने को मिलेगा जेमिनाई का। बाकी सारी चीज़ें आपको यहाँ पे सिमिलर ही नज़र आती है। तो I hope कि आपको ये अपडेट अच्छा लगा होगा। अगर आपको अपडेट नहीं मिला है तो थोड़ा सा वेट कर लो, और मिल गया है तो मज़े करो। और अगर आप अपडेट करना चाहते हो, वेट नहीं करना चाहते, तो रीनेम मेथड का यूज करते हुए आप इसे अपने फ़ोन के अंदर अपडेट कर सकते हो। कैसे करना है तो वीडियो लिंक मैं आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में कि रीनेम मेथड के नाम से रहेगा, उसे देख लेना और आप अप्लाई करके इसे आप अपने फ़ोन के अंदर अपडेट कर सकते हो। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, tata bye bye. और बस रिक्वेस्ट इतना ही यार, प्लीज़ शेयर कर देना, क्योंकि आपका एक शेयर हमें काफ़ी मोटिवेट करता है ताकि ऐसे ही वीडियो लेके आ सकें। So bye.